हिमाचल प्रदेश से 1950 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह पर्यटकों की पहली पसंद है और ऐसा हिल स्टेशन है जहाँ पर्यटक सबसे ज़्यादा आते हैं। मनाली कुल्लू ज़िले का एक हिस्सा है जो हिमाचल की राजधानी शिमला से 250 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार मनाली का नाम मनु से उत्पन्न हुआ है, जिन्हें सृष्टि के रचयिता भगवान ब्रह्मा ने बनाया था। ऐसा माना जाता है कि मनु इसी जगह पर जीवन के सात चक्रों में बने और मिटे थे। मनाली की हिंदू धर्म में काफ़ी मान्यता है, जिसे जीवन के सात चक्रों रिवर्स सेज से संबंधित माना जाता है। मनाली में घूमने के लिए खास जगह हैं, जैसे हिडिंबा देवी मंदिर, सोलांग वैली और भृगु लेक झील। हिडिंबा देवी मंदिर उत्तर भारत में हिमाचल प्रदेश राज्य के मनाली में स्थित है। यह एक प्राचीन गुफा मंदिर है जो भारतीय महाकाव्य महाभारत के भीम की पत्नी हिडिंबी देवी को समर्पित है। यह मनाली में सबसे लोकप्रिय मंदिरों में से एक है। इसे डूंगरी टेंपल के नाम से भी जाना जाता है। मनाली घूमने आने वाले सैलानी इस मंदिर को देखने ज़रूर आते हैं। यह मंदिर एक चार मंजिला संरचना है जो जंगल के बीचों बीच में स्थित है। स्थानीय लोगों ने मंदिर का नाम आसपास के वन क्षेत्रों के नाम पर रखा है। हिल स्टेशन में स्थित होने के कारण बर्फबारी के दौरान इस मंदिर को देखने के लिए भारी संख्या में सैलानी यहाँ जुटते हैं। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस मंदिर में देवी की कोई मूर्ति स्थापित नहीं है, बल्कि हिडिंबा देवी मंदिर में हिडिंबा देवी के पद चिन्हों की पूजा की जाती है। हिडिंबा देवी मंदिर की खासियत है कि इस मंदिर का निर्माण पगोड़ा स्टाइल में कराया गया है, जिसके कारण यह सामान्य मंदिरों के काफ़ी अलग और लोगों को आकर्षण का केंद्र है। यह मंदिर लकड़ी से बनाया गया है और इसमें चार छतें हैं। मंदिर के नीचे की तीन छतें देवदार की लकड़ी के तख्तों से बनी हैं और चौथी या सबसे ऊपर की छत का निर्माण तांबे एवं पीतल से किया गया है। सोलंग वैली हिमाचल प्रदेश के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक है। सोलंग वैली में यह घाटी ब्यासकुंड और सोलंग गाँव के बीच मनाली से रोहतांग दर्रे के रास्ते में पड़ती है। सोलंग घाटी को देखने के लिए हर साल भारी संख्या में पर्यटक पहुँचते हैं। यह एडवेंचर के शौकीनों के लिए एक पसंदीदा जगह है। इसके अलावा यहाँ पैराग्लाइडिंग, पैराशूटिंग, घुड़सवारी से लेकर मिनी ओपन जीपों की सवारी विशेष रूप से सभी आयु वर्ग के पर्यटकों के लिए उपलब्ध है। सर्दियों के दौरान जब घाटी बर्फ़ से ढक जाती है तो इस दौरान स्कीइंग यहाँ की लोकप्रिय खेल बन जाता है।
मई में जब बर्फ़ पिघलने लगती है तो इस दौरान स्कीइंग, जोरबिंग, पैराग्लाइडिंग और पैराशूटिंग में बदल जाती है। सोलंग घाटी की ढलान और यहाँ के मनमोहन दृश्य हमेशा ही पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बने रहते हैं। अगर आप सोलंग वैली जाने की योजना बना रहे हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सोलंग वैली पर्यटकों के लिए सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक खुली रहती है, जहाँ आप तीन से चार घंटे में आसानी से घूम सकते हैं। यदि आप पैराग्लाइडिंग करना चाहते हैं तो इसके लिए प्रति व्यक्ति बारह सौ रुपये का शुल्क लगता है। सोलंग वैली में अगर आप जॉर्बिंग करना चाहते हैं तो प्रति व्यक्ति पाँच सौ रुपये और रोपवे राइडिंग के लिए प्रति व्यक्ति पाँच सौ रुपये का शुल्क लगता है। यहाँ आप आराम से फोटोग्राफी कर सकते हैं, इसके लिए कोई शुल्क नहीं देना पड़ता। हिमाचल अपनी संस्कृति व सभ्यता के अलावा अपने चारों ओर फैली खूबसूरती, एडवेंचर और अपने यहाँ स्थित हिमालयी ट्रैक्स के लिए भारत के साथ ही पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है। इन्हीं हिमालयी ट्रैक्स में से एक है Bhrigu lake trek. Bhrigu lake trek Himachal ज़िले में स्थित एक खूबसूरत झील है, जिसे देखने हर साल लाखों की संख्या में लोग आते हैं। भृगु लेक पिकनिक में जाने वालों के लिए भी एक आदर्श जगह है। यहाँ वीकेंड के समय आसपास के लोग परिवार के साथ पिकनिक मनाने हेतु यहाँ पर आते हैं तथा यहाँ के शांत वातावरण और चारों ओर बर्फ़ से ढकी चोटियों को देखकर पर्यटकों की असीम शांति व आनंद की प्राप्ति होती है। यह ट्रैक्स कुल्लू में स्थित है, जहाँ पूरे भारत के सबसे खूबसूरत ट्रैक्स में से एक माना जाता है।